class 6 की चैप्टर नंबर 1 का हम बैक एक्सरसाइज आज कर रहे हैं, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले वर्ण संयोजन है, आपको पता है वर्ण विच्छेद आपने हिंदी में भी किया है, सेम संस्कृत में भी ऐसा ही होता है। तो फर्स्ट तो आंसर आपको किया हुआ है, सेकंड से करते हैं। स प्लस अ, तो स जो आपका व्यंजन है उसमें अ की मात्रा लगाएंगे, देन च प्लस ई की मात्रा, छोटी ई की मात्रा है तो छोटी ई की मात्रा लगाएंगे, क प्लस अह लगा हुआ है तो शौचिकः बन जाएगा। इसी तरह शुनको, धावतः, वृद्धा और गायंती वर्ण संयोजन आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम वर्ण विच्छेद करेंगे। जैसा कि आपको पता है स्वर जो है वो मात्राज में आएगा और जो व्यंजन है उसमें हम हलंत के साथ लिखेंगे। दूसरे क्वेश्चन में हम वर्ण विच्छेद करेंगे। सीव्यति, स पे आप देखिए बड़ी ई लगा है, देन व, जो कि ये आधा व है इसलिए वही लिखें, इसमें अ नहीं लिखेंगे। य प्लस अ प्लस त प्लस छोटी ई। वर्ण के लिए व प्लस अ प्लस र ड़ प्लस आ वर्ण, कुकुराव क प्लस उ, क आधा क है ये, फिर आधा क प्लस उ प्लस र हलंत के साथ लग रहा है प्लस अ।
मयूरा में हलंत म प्लस अ य प्लस बड़ा उ लगा हुआ है प्लस र प्लस आ।
नेक्स्ट है बालकः, जिसमें ब प्लस आ ल प्लस क प्लस अह। संस्कृत में तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। यहाँ पर आ, वचन में लिखना है, जैसे चषका मीन्स एक गिलास, चषका मीन्स दो गिलास और चषका मीन्स ये सब गिलास। वलीवर्दः मीन्स एक बैल, वलीवर्दौ दो बैल और वलीवर्दः मीन्स ये सब बैल या दो से अधिक बैल। शुनका एक कुत्ता, शुनका दो कुत्ते और सुनकः का मतलब होता है बहुत सारे कुत्ते। मृग, मृगौ, मृगा। शौचिका दर्जी को बोलते हैं, तो शौचिका, शौचिका दो के लिए और शौचिका बहुवचन के लिए यूज़ किया जाता है। मयूरः एक वचन, मयूरौ दो वचन और मयूराः बहुवचन के लिए यूज़ किया जाता है। तो क्वेश्चन है चित्राणि दृष्ट्वा संस्कृत पदानि लिखत, मतलब चित्र को देख करके आपको उसके नाम लिखने हैं। काकः कौवा, चंद्र मीन्स चंद्रमा, तालः मीन्स ताला, बलुकः मीन्स भालू, विडाल मीन्स बिल्ली। पर आपको चित्र देख करके प्रश्न के उत्तर देना है। बालकः किम करोति, तो आंसर दिया हुआ है बालकः पठति। यहाँ पर क्वेश्चन है कि बालक क्या करता है, तो बालक पढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अश्वः किम कुरुतः, मतलब दो अश्व क्या कर रहे हैं, तो अश्वः धावतः, अश्व दौड़ रहे हैं, दो अश्व दौड़ रहे हैं। कुकुराः किम कुर्वन्ति, कुकुराः किम कुर्वन्ति, कुत्ते क्या कर रहे हैं, तो कुत्ते भौंक रहे हैं, भुकंती।
छात्रों किम कुरुतः मीन्स ये दो छात्र क्या कर रहे हैं। छात्रों पठतः मीन्स ये दो छात्र पढ़ते हैं। कृषिका या पढ़ रहे हैं। कृषिका किम करोति मीन्स किसान क्या करता है। कृषिका क्षेत्रम कर्षति। गजौ किम कुरुतः मीन्स ये दो गज क्या करते हैं। गजौ चलतः मीन्स ये दो हाथी चलते हैं, चल रहे हैं। यानी संयोजय वाक्यानि रचयत मीन्स पद को जोड़ करके वाक्य बनाना है आपको, वाक्य की रचना करना है। तो एक वचन के साथ आपको वर्ब का एक वचन ही लगाना है, द्विवचन के साथ द्विवचन और बहुवचन के साथ बहुवचन। यहाँ बहुवचन है तो इसलिए धातु रूप का चलंती लगेगा। सिंहो द्विवचन है तो धातु रूप का द्विवचन गर्जतः लगेगा। गायका एक वचन है तो उसकी गा, गायक गाती, गाते हैं या गाती है, गायती। बालकः द्विवचन है इसलिए पठतः लगेगा। मयूरः बहुवचन है इसलिए नृत्यन्ति। पर भी सेम नियम के साथ ही आपको फिलिंग द ब्लैंक्स करना है। जैसे मयूरः तो बहुवचन है तो मयूर क्या है, डांस करता है, करते हैं, यहाँ पर बहुवचन है तो नृत्यन्ति। गजौ द्विवचन है तो गजौ जो है चलतः। वृक्षा यहाँ बहुवचन है तो यहाँ पर वृक्षा फलंती, अंति लग जाएगा यहाँ पर। सिंहो द्विवचन के साथ गर्जतः, वानरः खादति और यहाँ अश्वः धावति। तो अश्व एक है इसलिए यहाँ पर धातु रूप का एक वचन प्रयोग किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में सह तौ ते से आपको फिलिंग द ब्लैंक्स करना है। सह मीन्स एक वचन लड़के के लिए, तौ मीन्स दो वचन, द्विवचन के लिए प्रयोग होता है और ते जो होता है वो बहुवचन के लिए प्रयोग किया जाता है। तो आपको आपको सब्जेक्ट को देखना होगा कि ये एक वचन है, द्विवचन है, बहुवचन है, उसके आधार पर ये आपको सह तौ ते फिलिंग द ब्लैंक्स करना है। गजाह जो है बहुवचन है तो ते लगेंगे, तो द्विवचन है तो तौ आएगा। वानरः बहुवचन है तो ते प्रयोग करेंगे। गायका एक वचन है इसलिए सह प्रयोग करेंगे उसके जगह पर। मयूराः बहुवचन है इसलिए बहुवचन के स्थान पर ते बहुवचन यूज़ करेंगे। होप आपको ये चैप्टर समझ में आ गया। नेक्स्ट चैप्टर पे हम मिलते हैं उसके एक्सप्लेनेशन के साथ। Thank you for watching.